Subscribe Intellectual Indies and press the bell icon and never miss any update.
जैसे कि आप में से कुछ लोगों को पता होगा, मेरी Digital Marketing कंपनी भी है, तो मेरे पास बहुत सारे ऐसे लोग आते हैं जिनकी marketing स्ट्रेटजी क्लियर नहीं होती, जिनको पता ही नहीं होता भाई मुझे करना क्या है। वो बेसिकली अटके होते हैं डिसीजन मेकिंग प्रोसेस के अंदर कि मुझे क्या करना चाहिए, कि मुझे इस पाथ पे जाना है या नहीं जाना, क्या मेरी टारगेट ऑडियंस है या नहीं है, मेरे को अपने प्रोडक्ट की पैकेजिंग किस तरीके से करनी है, मेरे को क्या कलर रखना है, मेरे को टेस्ट किस हिसाब से करना है। तो ऐसी 36 करोड़ प्रॉब्लम होती है। इन चीजों को हम सॉल्व कर सकते हैं market research के थ्रू। तो देखते रहिए इस वीडियो को, आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। तो बेसिकली इस research प्रोसेस को हम 6 पार्ट में बांटेंगे। सबसे पहला आता है आइडेंटिफाइंग द प्रॉब्लम। भाई हमको करना क्या है, तो मान के चलते हैं हम अपने प्रोडक्ट को लेके कंफ्यूज है कि हमको अपने प्रोडक्ट का टेस्ट कैसा बनाना चाहिए, मीठा बनाना चाहिए, सॉल्टी बनाना चाहिए, चॉकलेटी बनाना चाहिए, पल्पी बनाना चाहिए, कुछ भी बनाना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, अपना आइडिया क्लियर कर लेते हैं। ये था पहला स्टेप। अपने आइडिया तो सोच लिया आपको करना क्या है, अब कैसे करना है, आपको research प्लान कैसे बनाना है। इसी के साथ दूसरी चीज आती है research प्लान। आप सोचेंगे आपको डेटा कहां से उठाना है। आप हवा के अंदर तो बातें नहीं करोगे कि भाई मेरे हिसाब से चॉकलेटी होना चाहिए, मुझे टेस्ट में मजा आ रहा है। जब तक आप अपनी ऑडियंस से पूछेंगे नहीं, जब तक आप किसी सैंपल सेट के ऊपर research नहीं करेंगे, तब तक आप कैसे कह सकते हैं कि भाई मेरा प्रोडक्ट अच्छा है या मेरा चॉकलेटी फ्लेवर इज बेस्ट, मेरे को ऑरेंजी पे काम करना ही नहीं चाहिए। तो ये ही है research प्लान। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप सर्वेस कर सकते हैं। आपने एक सैंपल का पेपर बना लिया जिसके अंदर क्वेश्चंस लिखे हुए, अपना फ्लेवर टेस्ट कराया लोगों को, देखो भाई ये ये फ्लेवर है, आप बताइए आपको कौन सा अच्छा लग रहा है। आपने उनसे फॉर्म भरवाया, आपने एक बड़ा सेट लेके चला, मान के चलिए 500 बंदों का सेट लिया, और ये जो 500 बंदों के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, इस चीज को हम कहते हैं सैंपल सेट। तो आपने अपना सैंपल सेट 500 का लेके चला है, तो 500 से आपको बेसिक आइडिया मिल जाएगा कि भाई 500 के अंदर 400 बंदे कह रहे हैं कि चॉकलेटी फ्लेवर इज बेटर, तो मुझे चॉकलेटी की तरफ जाना चाहिए। मतलब कुछ research के ऊपर आइडिया होना चाहिए। और ये नहीं है कि भाई सैंपल सेट में 5-6 बंदों का ले लूंगा कि भाई 6 बंदों को पिलाया मैंने, उसमें से 2 बंदों ने ये बोल दिया, 3 बंदों ने ये बोल दिया, 3 बंदे इज बेटर, चलो ये वाला कर लेते हैं। बेसिकली आपको सैंपल सेट थोड़ा बड़ा रखना है। और यहाँ पे कुछ लोग आलसी भी होते हैं जो क्या करते हैं, नेट पे सर्च मारते हैं पुरानी रिसर्चेस कि भाई इसके ऊपर कोई डॉक्यूमेंट research हुई है, तो वो देखते हैं कि भाई ऐसा ऐसा हो चुका है, तो उसकी बात फॉलो करके काम कर लेते हैं। अब मैं उनको एडवाइस करता हूं कि भाई आपका प्रोडक्ट डिफरेंट है, अगर सेम कर रहे हैं तो आप क्यों आपका कोई प्रोडक्ट लेगा। तो आपका अगर प्रोडक्ट डिफरेंट है तो आप पुराना सेट नहीं उठा सकते। तो थोड़ी सी research करिए, थोड़ी मेहनत कीजिए, तभी आपका प्रोडक्ट अच्छे तरीके से डेवलप हो पाएगा। अब यहाँ पे तीसरा स्टेप आ रहा है जहाँ पे आप डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, आपने वो फॉर्म जो भरवा रहे हैं लोगों से, वो तीसरा स्टेप है। अब यहाँ पे चौथा स्टेप आता है, वो जो फॉर्म भरवाया है, जो आपने डेटा कलेक्ट किया है, आपने उसको एक्सेल शीट के अंदर ले लिया।
आप लेने को उसको पेपर में भी ले सकते हैं, पर मेरा मानना है कि आप एक्सेल शीट पर लोगे तो फॉर्मूले लगा के आप ढंग से एग्जीक्यूट कर पाएंगे। तो आपने वो डेटा लिया, आपने चेक किया भाई कितने परसेंटेज ऑफ ऑडियंस कौन सा फ्लेवर मान रही है। तो यहाँ पे आपने छोटा सा ग्राफ बना के देखा, आपको बेसिक आइडिया मिल गया कि भाई ज्यादातर लोग कह रहे हैं कि मेरे को अपना फ्लेवर इस टाइप का करना चाहिए। इसी के साथ पांचवा पॉइंट आता है, आपने अपना पॉइंट फाइनल कर लिया कि भाई मेरे को चॉकलेट फ्लेवर पे ही काम करना है या एक्स वाई जेड फ्लेवर पे काम करना है। और यहाँ पे फिर आखिरी चीज आती है एग्जीक्यूट करना अपने प्लान को, कि भाई आपने research तो कर ली, जब तक आप उसके ऊपर काम नहीं करेंगे तो कोई फायदा नहीं है। कई लोग ऐसे होते हैं जो research कर लेते हैं पर उसको एग्जीक्यूट नहीं करते। उनको पता है कि भाई मेरे को चॉकलेट फ्लेवर बनाना है, पर उनको पता है कि भाई ऑरेंज फ्लेवर सस्ता बनता है तो ऑरेंज फ्लेवर ही बनाते रहेंगे। उनको पता है भाई MARKET की जो नीड है वो चॉकलेट फ्लेवर की है, और भाई सस्ता तो ऑरेंज पड़ता है इसलिए वो ऑरेंज बनाएंगे। तो मैं आपको एडवाइस करूंगा आप प्रॉपर research कीजिए, उसी के बाद जो आपकी फाइंडिंग आती है उसी के ऊपर काम कीजिए और डिसीजन जरूर लीजिए। ये नहीं है कि भाई मैंने research तो कर ली, पड़े रहने दो, बाद में सोचेंगे इस बारे में, अभी जो चल रहा है वो चलते रहने दो। अगर आपको ग्रो करना है तो आपको कॉन्टिन्यूसली research करते रहना होगा। आपका प्रोडक्ट आज डेवलप हो चुका है, फिर research कीजिए, फिर उसके अंदर कुछ इंप्रोवाइजेशन लाइए। आप देखेंगे बड़े-बड़े जो भी ब्रांड्स हैं वो कुछ-कुछ टाइम के बाद अपने प्रोडक्ट को improve करते रहते हैं। तो वो आर एंड डी तो करती है, आर एंड डी के साथ-साथ आप भी करते हैं। बहुत जगह पे फीडबैक फॉर्म्स भरवाए जाते हैं कि आपको प्रोडक्ट कैसा लग रहा है, कोई कमी पेशी आ रही है, उसके बाद लोग बताते हैं कि भाई इसके अंदर ये कमी है, तो आर एंड डी टीम के पास वो चीज आती है, आर एंड डी उसके ऊपर काम करती है, उसके बाद काम होता है, तो पूरा प्रोसेस होता है। तो ये चीज आपकी कंपनी भी कर सकती है, बहुत आसान चीज है मेरे हिसाब से। और आप में से कुछ marketing स्टूडेंट्स भी देख रहे हैं भाई पेपर के अंदर ये लिखना है, एग्जाम्पल भी दोगे तो ज्यादा नंबर मिल सकते हैं शायद। तो ठीक है दोस्तों, इसी के साथ ये वीडियो खत्म करते हैं। आशा करता हूँ आपको समझ में आई होगी। अगर कोई दिक्कत है तो नीचे कमेंट में पूछिए मुझसे। अगर कोई आपको लग रहा है कि भाई मेरे पास एक प्रोडक्ट आइडिया है, मुझे इसकी research करनी है, किस तरीके से करनी चाहिए, तो आप मुझे Facebook पे डायरेक्ट मैसेज भेजिए, क्या पता मैं आपकी हेल्प कर पाऊँ थोड़ी सी। तो बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज, बाय।